Hello guys, twelfth class की मैक्रो Economics में सबसे बड़ी यूनिट जिसका नाम है determination of income and employment, इसको प्यार से एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई वाली यूनिट के नाम से भी जाना जाता है। ये मैक्रो Economics में तीसरे नंबर पे आती है, इसको यूनिट थ्री बोलते हैं। और इस यूनिट का चौथा पार्ट बना रहा हूं, यानी लेक्चर नंबर फोर आपके सामने पेश किया जा रहा है। इस बात को भूलना मत कि बारह नंबर की ये यूनिट है और पांच वीडियो में इसको खत्म करने का मैंने वादा किया है, तो चौथे नंबर की वीडियो है ये। इसमें बेसिकली न्यूमेरिकल क्वेश्चंस कवर करने वाला हूं, उसके साथ साथ एक एक्स्ट्रा पार्ट जिसको Investment Multiplier बोलेंगे और कैसे डिनोट करेंगे वो बताऊंगा। पूरा होल न्यूमेरिकल सेक्शन इस वाले यूनिट का इस वीडियो लेक्चर में करा दूंगा, यानी यहां से जो न्यूमेरिकल आने के चांसेस हैं ज्यादातर इस वाली वीडियो से आने के चांसेस हैं, इसलिए ये वीडियो आपको देखनी है। तो दोस्तों मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik आपको इस यूनिट के सारे के सारे न्यूमेरिकल्स क्रिस्टल क्लियर करवाने का वादा करता हूं। और शुरुआत करेंगे अपने Topic Investment Multiplier से। जैसे कि नाम से पता लगता है कि Investment Multiplier, इन्वेस्टमेंट कुछ मल्टीप्लाई कर रहा है, ऐसी ही बात यहां पर की जाएगी। आपको नॉर्मली ये पता है कि इस चैप्टर में Y को इनकम या फिर आउटपुट बोलते हैं, और इसके बढ़ने से कंजम्पशन भी बढ़ता है, सेविंग भी बढ़ती है, इन्वेस्टमेंट भी बढ़ती है, ये बात अलग है। लेकिन यहां पर अलग चीज ये बताई है कि इन्वेस्टमेंट के बढ़ने से इनकम बढ़ जाती है। और क्या बताया फालतू कि अगर एक रुपए की इन्वेस्टमेंट बढ़ाओगे तो इनकम कम से कम एक रुपए से जरूर बढ़ेगी, और ज्यादा से ज्यादा वो दो रुपए, तीन रुपए, चार रुपए, पता नहीं कितना गुना बढ़ सकती है अनलिमिटेड तक। तो एक रुपए की इन्वेस्टमेंट बढ़ाने से इनकम में कई गुना तरक्की हो सकती है। बस इसी बात को बोलते हैं Investment Multiplier, और इस पूरे कॉन्सेप्ट को के से डिनोट करते हैं। अगर हमें इसको कैलकुलेट करना हो तो कैलकुलेट करने के तीन फॉर्मूला है। पहला है change in income upon change in investment, ये मल्टीप्लायर का पहला फॉर्मूला है, डेल्टा का मतलब चेंज होता है। दूसरा फॉर्मूला बोलता है multiplier one upon marginal propensity to save, और तीसरा फॉर्मूला मल्टीप्लायर का बोलता है K is equal to one upon one minus MPC. तो दोस्तों ये तीनों फॉर्मूले पे डिस्कशन भी कराऊंगा, एक एक चीज रिवील करूंगा, और ये कॉन्सेप्ट कैसे डेवलप हुआ कि एक रुपए की इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो इनकम काफी ज्यादा गुना यानी काफी मल्टीपल टाइम्स इंक्रीज हो जाएगी, वो सब सारी वर्किंग इस वीडियो लेक्चर में बताने वाला हूं। बस अभी फिलहाल डेफिनेशन बनाने की कोशिश की है कि Investment Multiplier होता क्या है। या तो आप इस फॉर्मूले का यूज करके डेफिनेशन बना लो, investment multiplier change in income और चेंज इन इन्वेस्टमेंट की रेशियो होती है, या फिर घुमा फिरा के मुश्किल सी डेफिनेशन बना लो। तो डेफिनेशन आपके सामने दो लिखी है, दोनों में से कोई भी याद कर लो, इसलिए बीच में और का निशान डाल दिया। पहली definition, investment multiplier refers to the ratio of change in income, change in income मतलब delta Y, and change in investment. तो इसके हिसाब से तो मल्टीप्लायर की डेफिनेशन ये बन रही है, change in income upon change in investment. फिर दूसरी डेफिनेशन लिखी है, investment multiplier shows multiple changes in income due to change in investment. या लैंग्वेज समझना आप जरा, अगर मैं ये लिख रहा हूं ना ऐसे, तो जो बीच में अपॉन का निशान लगाया है दोस्तों, यानी ये डिवाइड का जो निशान लगाया है, इसको आप ड्यू टू पढ़ सकते हो, ड्यू टू English में कोई दिक्कत नहीं है। तो change in income due to change in investment is called multiplier. ये भी डेफिनेशन आसान है, मतलब आपको मैथमेटिकल साइंस की जो साइन यूज करते हैं उसकी English आनी चाहिए, तो आप और अच्छे तरीके से डेफिनेशन बना सकते हो। और ये दो फॉर्मूले ना भूल जाना साथ में, इनका जरूर कुछ ना कुछ काम कराना बाकी है। तो पहले इन दोनों फॉर्मूले की डिटेल देखते हैं, इनका रिचार्ज करते हैं पहले। तो यहां पर आपको पहले एमपीसी से रिलेशन बताता हूं। तो यहां पर हेडिंग बनेगी, ये लिखा है दोस्तों relationship between marginal propensity to consume and investment multiplier. ये लिखने से पहले आपको इसका रिवाइज कराता हूं। Marginal propensity to consume ratio होती है चेंज इन कंजम्पशन और चेंज इन इनकम की। एक बात ध्यान रखना, ये एमपीसी है। एक और चीज देख लो, एमपीएस होता है change in saving upon change in income, और जो मल्टीप्लायर है वो क्या है, change in income upon change in investment. यानी ये ऑब्जर्व करो, इसमें डेल्टा वाई ऊपर है, बाकी सभी कॉन्सेप्ट में डेल्टा वाई की वैल्यू नीचे यानी डिनोमिनेटर में है। तो इससे एक चीज तुम्हें रिवाइज करने में हेल्प मिलती है। इसके अलावा अब देखो क्या मैं साबित करने की कोशिश करता हूं। इक्विलिब्रियम लेवल पे ऐसा मानते हैं y is equal to C plus I होता है। इस इक्वेशन को आगे बढ़ाएंगे और ये डेरिवेट कर देंगे कि एमपीसी और एमपीएस मल्टीप्लायर से कैसे रिलेटेड है, ये दोनों बता दूंगा। तो दोस्तों अगर ये लेफ्ट हैंड साइड और ये पूरी राइट हैंड साइड दोनों को मैं डेल्टा से मल्टीप्लाई कर दूं तो कोई फर्क पड़ना नहीं चाहिए। तो अगर डेल्टा से मल्टीप्लाई किया जाएगा तो ये बच जाएगी इक्वेशन, सी प्लस आई को मल्टीप्लाई किया डेल्टा से, ब्रैकेट बना के बाहर कर दिया, ये डेल्टा वाई है। तो देखो मल्टीप्लाई कर दो डेल्टा सी और फिर डेल्टा को आई से करो तो डेल्टा आई, और इधर बेचारा डेल्टा वाई का डेल्टा वाई। इक्वेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा है। अब मैं दोनों की दोनों साइड को डेल्टा वाई से डिवाइड कर दूंगा। तो पेन का कलर थोड़ा चेंज करूंगा ताकि दिखाई दे। आ, अब देखो मैंने दोबारा लिखा नहीं है, इक्वेशन दोबारा लिखनी चाहिए थी। इधर भी मैंने डेल्टा वाई से सब कुछ डेल्टा वाई से डिवाइड कर दिया, कोई फर्क पड़ता नहीं है ऐसा करने से, ठीक है। अब ऐसा करने से क्या हुआ, ये दोनों क्रॉस होके वन बन गए, और ये रेशियो है एमपीसी की प्लस ये जो रेशियो है हमारे पास, ये जो रेशियो है ये वन अपॉन मल्टीप्लायर है। क्यों? क्योंकि देखो मल्टीप्लायर क्या होता है, delta Y upon delta I, और ये एग्जैक्ट इसका उल्टा लिखा है, डेल्टा आई ऊपर है डेल्टा वाई नीचे, तो मैंने मल्टीप्लायर का उल्टा ही कर दिया, ठीक है जी। ऐसे रेशियो बन गई। अब इस इक्वेशन को आगे सॉल्व करेंगे तो मल्टीप्लायर की value one upon one minus MPC आ जाएगी। कैसे आ जाएगी, अगले पेज पे इसको ही सॉल्व कर रहा हूं, वापस बता रहा हूं। ये बना था one is equal to MPC plus one upon K. हमने क्या करना है, कि इसको उस साइड ले जाओ, वन माइनस एमपीसी, ठीक है जी, is equal to one upon K रह गया। अब ये के को ऊपर ले जाओ, के ऊपर आ गया, वन माइनस एमपीसी नीचे लिया उतार के, तो ये हो जाएगा one upon one minus MPC. तो दोस्तों ये रिलेशन है मल्टीप्लायर और एमपीसी में। अगर यहां से एमपीएस भी तुमसे पूछेगा क्या रिलेशन है, तो एमपीसी और एमपीएस दोनों का टोटल वन होता है, तो इसको रिप्लेस करके हम इसकी जगह पर एमपीएस लिख सकते हैं, तो K is equal to one upon MPS हो गया। तो मल्टीप्लायर और एमपीएस में नेगेटिव रिलेशन होता है, मल्टीप्लायर और एमपीसी में पॉजिटिव रिलेशन होता है। ऐसा कैसे, ये देख लो, यहां पर न्यूमेरिकल एग्जांपल बता रहा हूं। मान लो एमपीसी की वैल्यू 0.5 है, तो मल्टीप्लायर को कैलकुलेट करके देखेंगे, मल्टीप्लायर हो जाएगा one upon one minus MPC, MPC की वैल्यू 0.5, तो कैलकुलेट कर लोगे तो आंसर टू आएगा, ठीक है जी। अब मान लेते हैं एमपीसी की वैल्यू बढ़ के 0.8 हो गई है, तो मल्टीप्लायर की वैल्यू आ जाएगी one upon one minus zero point eight, यानी एमपीसी की वैल्यू, आंसर फाइव आ जाएगा। तो यहां से ये क्रिस्टल क्लियर होता है कि जैसे एमपीसी की वैल्यू 0.5 से बढ़कर 0.8 हो गई है, ऐसे ही मल्टीप्लायर की वैल्यू दो से बढ़कर पांच हो गई है। यानी देखो क्या बोल रहा हूं, एमपीसी इधर लिखा है, मल्टीप्लायर इधर लिखा है, और पेन का कलर चेंज करते हुए कुछ और मैटर यहां लिख रहे हैं। पहले एमपीसी की वैल्यू 0.5 थी, फिर एमपीसी की वैल्यू हमने मान ली 0.8 है, मल्टीप्लायर की वैल्यू पहले टू आई थी और फिर मल्टीप्लायर की वैल्यू फाइव आ गई। तो साफ दिखाई दे रहा है जैसे एमपीसी बढ़ रही है मल्टीप्लायर भी बढ़ रहा है, तो मल्टीप्लायर और एमपीसी में पॉजिटिव रिलेशन है। अगर यहां पर आप एमपीएस की वैल्यू लेते तो मल्टीप्लायर इससे नेगेटिवली रिलेट होता। कैसे, मान लो इधर लिखा है हमने एमपीएस, इधर लिखा मल्टीप्लायर, एमपीएस की वैल्यू पहले 0.8 मान लो, फिर मान लो 0.5, यानी मल्टी एमपीएस की वैल्यू कम हो गई, कम हो गई तो मल्टीप्लायर कैसे आएगा? मल्टीप्लायर का फॉर्मूला होता है वन अपॉन एमपीएस, एमपीएस पहले 0.8 है तो वन अपॉन 0.8 ऐसे करके देख लेंगे, और फिर दोबारा एमपीएस की वैल्यू 0.5 है तो फिर वैल्यू निकाल लेंगे 0.5। तो आप मुझे यहां पर खुद कैलकुलेट करके दो वैल्यूज बताओ कौन कौन सी आएगी कमेंट सेक्शन में। इसका चलो बता देता हूं, यहां पर टू वैल्यू आएगी, यहां पर बताओ क्या आएगा, और यहां पर रिलेशनशिप इनके बीच में पॉजिटिव निकलेगा, यानी यहां पर एमपीएस की वैल्यू कम हो रही है 0.8 से 0.5, तो मल्टीप्लायर की वैल्यू भी कम होएगी। तो कितनी वैल्यू लिखी जाएगी यहां पर कि ये कम हो जाए, ये आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। इतनी भी मुश्किल मैथमेटिक्स नहीं है जो काम आपके ऊपर छोड़ा है। इससे मुझे पता लगता है कि तुम मेरे साथ साथ बन के सीरियसली इस वीडियो को देख रहे हो या फिर तुम एग्जाम के लिए सीरियस नहीं हो। अरे सीरियस ही हो, बिल्कुल मेरे साथ बने रहो। यहाँ पर छोटी छोटी चीजें मैंने आपको बताने की कोशिश की, और यहाँ पर एक चीज आपको पहले की याद दिला देता हूँ, एमपीसी की कम से कम वैल्यू जीरो होती थी और ज्यादा से ज्यादा वैल्यू वन होती थी। तो इस हिसाब से मल्टीप्लायर की वैल्यू देखो one upon one minus MPC होती है ना, तो एमपीसी की कम से कम वैल्यू जीरो है, ये पुट कर दो तो मल्टीप्लायर वन अपॉन वन यानी वन वैल्यू आ जाएगी। और मल्टीप्लायर में देखो दोबारा वन माइनस अगर इसकी पूरी मैक्सिमम वैल्यू पुट कर दूं तो मल्टीप्लायर का आंसर वन माइनस वन ऐसे आएगा, यानी इंफिनिटी आएगा। तो यहां पर यह कहना चाहता हूं मैं कि ये हद है एमपीसी की वैल्यू की, ये कम से कम वैल्यू, ये ज्यादा से ज्यादा वैल्यू। तो ये हद है मल्टीप्लायर की वैल्यू की। मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू वन होती है और मल्टीप्लायर की मैक्सिमम वैल्यू इंफिनिटी होती है। ये बता रहा था, आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि कम से कम वैल्यू वन लिखता है, ज्यादा से ज्यादा वैल्यू इंफिनिटी लिखता है। एग्जाम में ये भी आ जाता है। अभी तक जो क्वेश्चन कराए ना वो सुन लो। मल्टीप्लायर की डेफिनेशन पेपर में आ सकती है, मल्टीप्लायर का एमपीसी से क्या रिलेशन होता है वो पेपर में आ सकता है, मल्टीप्लायर का एमपीएस से क्या रिलेशन हो सकता है वो पेपर में आ सकता है। और एक बात, मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू क्या होती है और मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है वो एग्जाम में आ सकती है। अब दोस्तों शुरू कर रहा हूं एक्चुअली वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर, जो कि लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में आ सकती है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में आने से पहले आपको एक बात बताता हूं। मान लो इकोनॉमी के अंदर बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट नहीं हो रखी, तो अगर जीरो इन्वेस्टमेंट है तो पहली पहली इन्वेस्टमेंट मान लो हजार रुपए की की गई है, तो पहले जीरो थी अब हजार हो गई, तो दोनों में बदलाव कितने का है, हजार ही बड़े हैं ना, हजार ही बदलाव है। तो इस इन्वेस्टमेंट को चेंज इन आई बोलेंगे, ठीक है। शुरू शुरू की फ्रेश इन्वेस्टमेंट डेल्टा आई होती है। वैसे तो ये भी डेल्टा आई है, मान लो पहले हजार इन्वेस्टमेंट थी अब दो हजार हो गई, तो दोनों का अंतर हजार है ना, अंतर को ही बोलते हैं डेल्टा आई। तो ये इन दोनों का अंतर भी यही आ रहा था। तो अभी इस बात को पकड़ के चलेंगे। और ये माना जाता है कि जितनी शुरू शुरू में इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुई है, इनकम भी कम से कम उतनी इंक्रीज हुई ही हुई है। यानी मानो कि ए ने बी से जमीन खरीद ली है हजार की, यानी इसने इसको जमीन दे दी है, तो ए ने इन्वेस्टमेंट की है हजार की, तो हजार रुपए की इनकम बी को भी हुई है, ठीक है ना। तो जितनी शुरू में इन्वेस्टमेंट बदलेगी इनकम भी उतनी बदलेगी। उसके बाद क्या प्रोसेस है ये देखो, इधर समझाएंगे। तो मान लो इनकम हजार रुपए से इंक्रीज हुई है, तो ये इनकम जिसकी भी इंक्रीज हुई है वो इसमें से कुछ ना कुछ पैसा खर्चेगा ही खर्चेगा, मतलब खर्चा तो करना ही है। तो मान लो वो 80% रुपया खर्च कर देता है, तो हजार में से वो 800 रुपया खर्च कर देता है। तो जिससे भी इसने सामान खरीदा है 800 रुपए का, वो बंदे की इनकम हो गई है। तो यानी कहने का मतलब ये कि पहली पहली इन्वेस्टमेंट से एक इनकम इसकी बढ़ी, इसने खर्च करे वो पैसे, फिर किसी और की इनकम भी बढ़ गई। मान लो इस बंदे ने हजार रुपए की जमीन बेची, तो जमीन बेच के हजार रुपए आए, तो वो 800 रुपए के छोले भटूरे खा गया, तो छोले भटूरे की इनकम 800 से बढ़ गई। अब छोले भटूरे वाले को राशन की दुकान से आ, कच्चे छोले, चावल या फिर मैदा वगैरह परचेज करनी थी, तो इसको भी पैसे खर्च करने थे। तो ऐसा मान लेते हैं कि 800 के 800 रुपए खर्च नहीं करेगा। नॉर्मली जितने इनकम आती है सब लोग 100% अमाउंट खर्च नहीं करते, कुछ लोग कर भी देते हैं, लेकिन सब लोग अलग अलग तरीके से खर्च करते हैं, तो सबका पता लगाना बड़ा मुश्किल है। हम ये मान के चलते हैं जिसकी भी इनकम बढ़ रही है वो अपना 80% खर्च कर देता है। तो 80% छोले भटूरे वाले ने राशन पे खर्चे कर दिए और इसने 800 का 80 परसेंट होता है 640, तो राशन वाले की इनकम 640 रुपए से बढ़ गई। तो देखो तीसरे बंदे की इनकम बढ़ गई, किस वजह से? क्योंकि इस सिंगल बंदे ने हजार रुपए की जमीन खरीदी थी इससे। तो कोई भी पहली पहली इन्वेस्टमेंट हो उसकी वजह से काफी सारे लोगों की इनकम बढ़ती रहती है। अब यहाँ पर तीन लोगों की इनकम बढ़ी है तो जोड़ लो, हजार, आठ सौ और छह सौ चालीस, चौबीस सौ चालीस तो यही हो गए। एक हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट से जो इनकम बढ़ी है देश के अंदर अलग अलग लोगों की, अलग अलग लोगों की इनकम बढ़ी है, एक ही बंदे की बात नहीं कर रहे हैं। अभी ये पैसा और आगे जाता रहेगा और और आगे इनकी इनकम बढ़ती रहेगी। एक टेबल की हेल्प से आसान करते हैं। मैं सबसे पहले एक कॉलम में लिखूंगा चेंज इन इन्वेस्टमेंट, दूसरी कॉलम में लिखूंगा चेंज इन इनकम और तीसरी कॉलम में लिखूंगा दोस्तों चेंज इन कंजम्पशन। कंजम्पशन कितना बदला है देश के लोगों का। और ये मान लेता हूं कि एमपीसी की वैल्यू 0.8 है, यानी 80% जिसकी भी इनकम बढ़ती है वो खर्च कर देता है अपने पैसे। वैसे यहां से एक चीज कैच करते हुए चलते हैं, एमपीसी का फॉर्मूला होता है delta C upon delta Y, उधर डेल्टा सी लिखा है तो डेल्टा सी की वैल्यू हो जाएगी MPC multiplied by delta Y. क्या करा मैंने, कुछ नहीं करा, इसको उधर ले गया और ये यहां पर लिख दिया। ठीक है जी, कुछ नहीं ये समझ नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, छोड़ दो इसको। मैं मतलब यहां पर जो अमाउंट कैलकुलेट करूंगा चेंज इन इनकम का, ये MPC multiplied by delta Y करके करूंगा। तो शुरुआत कर रहे हैं, अभी बीच में भी समझा दूंगा अगर नहीं समझ में आया तो ये आपको टेबल पूरी समझ में आ जाएगी। मान लो पहली पहली इन्वेस्टमेंट हजार रुपए की इंक्रीज हुई थी, तो जिस बंदे पे इन्वेस्टमेंट करी थी, जिससे जमीन खरीदी थी वो, या गवर्नमेंट ने मान लो फ्रेश इन्वेस्टमेंट करी है, तो हजार रुपए की उस बंदे की इनकम बढ़ी है। अब इस बंदे ने हजार में से अस्सी प्रतिशत पैसा अपना खर्च कर दिया, तो हजार का एट्टी परसेंट हो गया आठ सौ। अब आठ सौ रुपए छोले भटूरे वाले पे खर्च किया, छोले भटूरे खा गया आठ सौ रुपए के, बताओ। फिर छोले भटूरे वाले ने राशन खरीद लिया, लेकिन ये तो बता दें कि आठ सौ रुपए छोले भटूरे वाले की भी इनकम बढ़ गई, तो एक बंदे की इनकम हजार से बढ़ी थी, दूसरे की आठ सौ से बढ़ गई। अब इस छोले भटूरे वाले भाई साहब ने छह सौ चालीस रुपए खर्च कर दिए, आठ सौ का अस्सी परसेंट किस पे खर्च करे, राशन पे, तो राशन वाले की इनकम भी सेम अमाउंट से बढ़ गई। ठीक है जी, तो राशन वाला भी आगे और पैसे खर्च कर देगा, ये प्रोसेस चलता रहेगा। इतना सब कैलकुलेट करके बताएंगे नहीं, बस ये बता देंगे कि इस अकेली इन्वेस्टमेंट से एक बंदे की, दूसरे बंदे की, तीसरे बंदे की और ना जाने कितने बंदों की इनकम बढ़ जाएगी। तो इसका टोटल ये बताएगा कि बताओ अकेली इन्वेस्टमेंट से कितने गुना इनकम बढ़ गई है। मैथ्स में अगर हिसाब लगाओगे तो हजार प्लस आठ सौ प्लस छह सौ चालीस प्लस आगे पांच सौ बारह आएगा, फिर चार सौ नौ पॉइंट छह आएगा, पता नहीं कितनी वैल्यूज आती रहेंगी। यहाँ पर अगर कैलकुलेट करोगे तो लिख देता हूं, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। डॉट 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 पता नहीं कितनी सारी वैल्यूज आएगी, बड़ा मुश्किल हो जाएगा मैथ्स के अकॉर्डिंग। Economics में एक सिंपल फॉर्मूला है, बोलेंगे मल्टीप्लायर की वैल्यू बता दो यहाँ पर कितनी है। मल्टीप्लायर की वैल्यू आएगी one upon one minus MPC. कितना है यहाँ पर एमपीसी, जीरो पॉइंट एट मान रखा है, यानी एट्टी परसेंट।
आंसर आ जाएगा फाइव, पांच गुना, मतलब ये मल्टीप्लायर बताता है अगर इन्वेस्टमेंट हजार से बड़ी है तो इनकम पांच गुना यानी पांच हजार से बढ़ जाएगी। तो इसका टोटल दोस्तों पांच हजार आना चाहिए और पांच हजार का एट्टी परसेंट कंजम्पशन में चेंज होगा तो यहाँ चार हजार आना चाहिए। कुछ बुक्स वाले लोग क्या करते हैं, वो एक कॉलम और बनाते हैं यहाँ पर चेंज इन सेविंग की, इस कॉलम को बनाने का कोई फायदा नहीं है, इससे ही नंबर मिल जाएंगे। ये वर्किंग ऑफ Investment Multiplier की टेबल है, अलग से थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है। जब भी ये क्वेश्चन आएगा सबसे पहले Investment Multiplier की डेफिनेशन लिखनी है, फिर उसका फॉर्मूला लिखना है, फिर ये टेबल बनानी है, फिर टेबल को एक्सप्लेन करने के बाद ये कैलकुलेट करके दिखाना है कि ये पांच हजार कैसे आया। और अच्छा अगर आपको आंसर चाहिए तो यहाँ पर आप लिख सकते हो चेंज इन इनकम और चेंज इन इन्वेस्टमेंट का रेशियो जो निकालते हैं वो मल्टीप्लायर होता है, ठीक है जी। अब यहाँ पर चेंज इन इनकम बताना है ना, तो चेंज इन इनकम हो जाएगा ऐसे मल्टीप्लायर की value multiplied by investment. Multiplier की वैल्यू एमपीसी से आ जाएगी क्योंकि हमारे पास एमपीसी है, यहाँ पर पीछे एमपीसी है ना 0.8, ये लिखा, ठीक है, multiplied by change in investment की वैल्यू जो कि हजार है। अब ये वाली वैल्यू हमने देखो पांच कैलकुलेट की थी, तो यहाँ पर तो हमने इसकी जगह पांच लिख दिया, मल्टीप्लाइड बाय हजार था ही, तो आंसर हमारा पांच हजार आ गया। तो दोस्तों ये आंसर आ गया। तो ऐसे आपने इस टेबल को बनाना है, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, इसके आने के चांस लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में रहते हैं। अब आपसे बात करूंगा न्यूमेरिकल की। न्यूमेरिकल इसके ऊपर कैसे आएंगे, हर एक तरीके के न्यूमेरिकल तुम मेरे साथ रह के तोड़ सकते हो। यहाँ पर देखो न्यूमेरिकल क्या बनेगा, यहाँ पर तीन फॉर्मूले ज्ञान करने हैं आपने, मतलब दिमाग में रहने हैं। पहला तो K is equal to delta Y upon delta I, पहला फॉर्मूला यही है। अब इस फॉर्मूले के अंदर तीन आइटम गिवन है हमें, पहला ये K, दूसरा डेल्टा वाई, तीसरा डेल्टा आई। अब यहां पर क्वेश्चन में आपसे इन तीनों में से किसी दो की वैल्यू देगा और तीसरे की पूछ लेगा। मान लो इन दोनों की वैल्यू दे दी, इसकी वैल्यू दे दी फाइव, इसकी वैल्यू दे दी टू, तो इसकी वैल्यू पूछ रहा है तो डिवाइड करके कितनी आसानी से आ रही है टू पॉइंट फाइव। या फिर इसकी और इसकी वैल्यू दे देगा, ये निकालने के लिए पूछ लेगा। एक क्वेश्चन बन जाएगा ये। दूसरा क्वेश्चन एमपीसी की हेल्प से बन सकता है। एमपीसी की आपको वैल्यू दे देगा और पूछेगा मल्टीप्लायर निकालो, तो यहां पर अज्यूम कर लिया एमपीसी की वैल्यू मैंने 0.8, तो मल्टीप्लायर का एमपीसी से भी लिंक होता है, तो बस इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट कर दो एमपीसी की, आंसर आ जाएगा फाइव आया है यहाँ पर। यानी जैसी आपको इंफॉर्मेशन गिवन होगी उस हिसाब का फॉर्मूला इस्तेमाल करना है मल्टीप्लायर से रिलेटेड। जैसे यहाँ पर delta Y upon delta I given थी तो नॉर्मल फॉर्मूला यूज कर दिया, एमपीसी की वैल्यू गिवन हो तो ये वाला फॉर्मूला यूज करना। अगर क्वेश्चन में आपको एमपीएस की वैल्यू गिवन हो मान लो 0.5, तो एमपीएस वाला फॉर्मूला यूज कर देना वन अपॉन एमपीएस, यानी वन अपॉन जीरो पॉइंट फाइव, यानी टू आंसर आ जाएगा। हद से तीन ही फॉर्मूले हो सकते हैं, वन टू थ्री, इन तीन के बाद कहानी खत्म, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है। इससे बड़ा न्यूमेरिकल नहीं बनेगा Investment Multiplier के ऊपर। अब दूसरी वैरायटी ऑफ न्यूमेरिकल, ये तो तीन नंबर में क्वेश्चन आ सकता है टर्म टू के लिए जो आपका पेपर होगा। अब बड़ा न्यूमेरिकल इक्विलिब्रियम इनकम कैलकुलेट करने के लिए आ सकता है, वो पूरे पांच नंबर का आ सकता है, तो उसको कैलकुलेट करना सीख रहे हैं। पहले तो आपको बताऊंगा क्वेश्चन किस तरीके का आएगा। भाई क्वेश्चन के अंदर हमें दो चीजें गिवन ही गिवन होंगी नॉर्मली। एक कंजम्पशन की वैल्यू गिवन होगी, मान लो 100 प्लस 0.8 वाई ये गिवन है, और इन्वेस्टमेंट गिवन है, ये मान लो 100 गिवन है। तो आपसे क्या क्या पूछ सकता है यहां पर, पूछ लेगा कैलकुलेट करो इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम, यानी कैलकुलेट वाई की वैल्यू, ये क्वेश्चन में पूछ सकता है। तो आपने आंसर में इस साइड लिख रहा हूं लाइन डालकर, तो हमेशा क्या करना है, हमेशा लिखना है अपने आंसर में कि equilibrium level of income calculate करनी है ना, तो हमेशा लिखना है एट इक्विलिब्रियम, मैंने शॉर्ट में लिख दिया इक्विलिब्रियम। एडी और एएस हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं, तो AD is always equal to AS, और एडी का फॉर्मूला होता है सी प्लस आई, और एएस को हमेशा लिख देते हैं वाई। इस आइडेंटिटी को ध्यान रखना। अब जो जो क्वेश्चन में गिवन हो वो वो चीजें पुट कर दो, आपके पास अपने पास ऑटोमेटिकली इक्विलिब्रियम इनकम की वैल्यू आ जाएगी। देखो क्वेश्चन में क्या गिवन है, सी की जगह ये पूरी इक्वेशन गिवन है, लिख दो। तो सी की जगह लिखा 100 प्लस 0.8 वाई, ठीक है, आई की जगह जो आई की वैल्यू गिवन है वो लिख दो, plus 100 is equal to Y की जगह वाई छोड़ दो बस। अब वाई की वैल्यू निकालनी है तो करना क्या है, वाई वाले आइटम्स को एक साइड ले जाओ और विदाउट वाई वाले आइटम्स एक साइड रहने दो। तो 100 और 100 200 यहां रहने दो, ठीक है, ये 0.8 वाई इधर ले जाओ तो y minus zero point eight Y आ जाएगा। और दोस्तों इन दोनों का आंसर मतलब अंतर जो है, एक y में से 0.8 वाई गए तो 0.2 वाई बचा, और ये अपनी जगह 200 है ही है। तो देखो ये 0.2 उधर नीचे चला जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, इधर अकेला y बचेगा, और ये 200 अपॉन 0.2, इस पूरे का आंसर अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये 1000 आ जाएगा। तो इक्विलिब्रियम इनकम यानी ये पूछा है कैलकुलेट करने के लिए, तो इसका आंसर 1000 आ गया। ये 3 नंबर में भी आ सकता है और ये 5 नंबर में भी आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यहां से दूसरी तुमसे कोई चीज पूछ सकता है तो दूसरी चीज पूछ लेगा, बताओ इस क्वेश्चन में एमपीसी कितनी है। तो भाई कंजम्पशन की इक्वेशन में जो ये वाई के साथ लिखा होता है ये एमपीसी है, क्योंकि कंजम्पशन की इक्वेशन क्या होती है, autonomous consumption plus MPC into Y. तीसरा आपसे पूछ सकता है एमपीएस कितना है, एमपीएस 1 में से माइनस कर दो एमपीसी को, यानी 1 माइनस zero point eight, zero point two है, क्योंकि एमपीसी और एमपीएस दोनों का टोटल मिला के 1 होता है। तो रिलेशन में मान के चल रहा हूं कि आपको आता है, तो उस हिसाब से मैंने यहां पर कैलकुलेट करके बता दिया। चौथा यहाँ पूछ सकता है मल्टीप्लायर की वैल्यू बताओ भाई। अब मल्टीप्लायर की वैल्यू आसानी से बता दोगे, एमपीसी भी है एमपीएस भी है, तो एमपीएस चेक कर लेते हैं, one upon zero point two answer five आ गया। ठीक है, ये चार चीजें पूछ ली आसानी से। पांचवें नंबर की चीज और पूछ सकता है, पूछेगा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बताओ कितना है। अब अगले पेज पे आते हैं, ये पूछ रहा है कैलकुलेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। कंजम्पशन मैंने ऐसे लिख दिया, एक्सपेंडिचर ऐसे लिख दिया। वो नॉर्मली कंजम्पशन की बात कर रहा है। जो कंजम्पशन की इक्वेशन गिवन थी ये, इसमें y की वैल्यू जो आई है ना वो पुट कर दो, यानी हजार। यानी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर तब तक नहीं आएगा जब तक इक्विलिब्रियम इनकम ना निकालो। तो इक्विलिब्रियम वाला ही कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, y की वैल्यू हजार आई थी, यहां पर पुट कर दी, तो आंसर निकालोगे तो आपका 900 आएगा। वो थर्ड मतलब एक एक्स्ट्रा चीज सेविंग भी पूछ सकता है, तो सेविंग पूछने के लिए ये बात ध्यान रखना, इनकम होता है कंजम्पशन प्लस सेविंग, सेविंग अगर पूछा है तो इनकम माइनस कंजम्पशन कर दो। अब यानी सेविंग तभी आएगी जब तुम पहले ये इक्विलिब्रियम इनकम निकाल लो, उसके बाद कंजम्पशन निकाल लो। तो इक्विलिब्रियम इनकम हजार थी माइनस कंजम्पशन की वैल्यू 900, तो 100 रुपए की सेविंग हो गई। इतनी सारी चीजें आपसे पूछ सकता है मात्र सिर्फ इसी क्वेश्चन में। अब मेरे साथ रह के कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो, प्रैक्टिस कर लोगे तो अगर अभी तक चीजें थोड़ी थोड़ी वीक थी तो उसमें एक्सपर्ट बन जाओगे। तो देखो ये क्वेश्चन पहला तुम्हारे सामने पेश करता हूं, क्योंकि देखो जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तब तक बात नहीं बनेगी। क्वेश्चन यही प्रैक्टिस कर रहा हूं, हर एक तरीके के क्वेश्चन। क्या लिखा है, ये क्वेश्चन नंबर वन है और आगे भी जो क्वेश्चन पेश करूंगा उसमें काउंटिंग वन टू थ्री हो सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन आपके लिए क्वेश्चन है। In an economy marginal propensity to consume यानी एमपीसी इज 0.75। तो पहली लाइन पढ़ी है उससे पता लगा एमपीसी 0.75 है। आगे if investment expenditure is increased by 500 crore, investment expenditure increase हो गया, इंक्रीज हो या डिक्रीज हो उसका मतलब चेंज होता है, तो चेंज इन इन्वेस्टमेंट गिवन है सेकंड नंबर पे 500 करोड़, अभी 500 ही लिख देता हूं, पेपर में आप 500 करोड़ लिख देना। फिर बोल रहा है calculate total increase in income and consumption expenditure. यहां पर सीबीएसई का पूछा हुआ धाकड़ क्वेश्चन है ये, इसमें बोल रहा है चेंज इन इनकम कैलकुलेट करो, टोटल इंक्रीज इन इनकम, और फिर बोल रहा है एंड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कैलकुलेट करो। यहां लैंग्वेज से तो पता लग रहा है सिर्फ कंजम्पशन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, लेकिन इस लैंग्वेज में मिस्टेक थी, आपको कंजम्पशन की वैल्यू कैलकुलेट नहीं करनी, यहां पर चेंज इन कंजम्पशन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। यानी ये कहना चाहता था calculate increase in income and increase in consumption expenditure calculate करो। तो पेपर में अगर ये रिपीट हो जाता है क्वेश्चन तो भी जिस तरीके से मैं सॉल्व कर रहा हूं उसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो दोस्तों डेल्टा वाई की वैल्यू पूछी है। अब मैंने आपको बताया कि आपको जो इंफॉर्मेशन गिवन है वो मल्टीप्लायर से रिलेटेड है। एमपीसी की हेल्प से आप पहले मल्टीप्लायर निकाल लो। मल्टीप्लायर होता है one upon one minus MPC जो कि जीरो पॉइंट सेवन फाइव है। आप ऐसे कैलकुलेट करोगे आपका आंसर फोर आ जाएगा। फिर बोलना मैं एक बात और जानता हूं कि मल्टीप्लायर यानी फोर होता है change in income upon change in investment, है ना, यानी मल्टीप्लायर का फॉर्मूला है ये। अब इस फॉर्मूले में से हमारे पास क्या क्या है, डेल्टा आई की वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई है, मल्टीप्लायर की वैल्यू अभी निकाली है, बस ये तीसरी चीज निकालनी थी चेंज इन वाई, यही तो निकालना था। तो यहां पर क्या करूंगा, ऐसे करके मल्टीप्लायर की जगह फोर लिख दिया, इज इक्वल टू का निशान डाल दिया, डेल्टा वाई की जगह ऐसे लिख दिया, डेल्टा आई की जगह पांच सौ लिख दिया, बस ये उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो देखो डेल्टा वाई की वैल्यू 2000 आ जाएगी। चलो जी 2000 आ गई, तो इसका आंसर आ गया 2000। अब उसने एक चीज और पूछी थी, चेंज इन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी निकालो। तो अगर चेंज इन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर या चेंज इन सेविंग्स आ जाता है तो उसका लिंक एमपीसी या एमपीएस से होता है। तो हम यहां पर देखेंगे एमपीसी का लिंक है, तो ये चेंज इन सेविंग और change in consumption upon change in income होता है। तो एमपीसी की वैल्यू हमारे पास क्या क्वेश्चन में गिवन है कहीं पे? यस गिवन है 0.75, तो इसकी जगह 0.75 लिख दिया। चेंज इन कंजम्पशन निकालना है, चेंज इन इनकम अभी अभी आया है 2000, तो गाइस इसको ऊपर ले जाओ, मल्टीप्लाई कर दो, 1500 आ जाएगा आंसर चेंज इन कंजम्पशन का। इतना तो कर ही सकते हो। तो ऐसा ये इजी लेवल का क्वेश्चन नहीं है जो मैंने कराया है, ये सीबीएसई ओरिएंटेड क्वेश्चन है, पेपर में आने के चांस है, उस लेवल का क्वेश्चन कराया है, मतलब बिल्कुल एबीसीडी से स्टार्ट नहीं कराया। एक और आओ, एक और आओ, कोई नहीं बात नहीं बनी तो एक और क्वेश्चन पे आओ। चलो जी, ये तो वन ही लिखा हुआ क्वेश्चन है। An increase in an increase of rupees two thousand crore in investment, मतलब इन्वेस्टमेंट में 200 करोड़ की बात हुई है, डेल्टा आई की वैल्यू इंक्रीज हो गई 200 से, इतना लिख दिया, आगे पढ़ लो। Leads to a rise in national income by thousand crore, इसकी वजह से नेशनल इनकम 1000 करोड़ बढ़ गई भाई। चलो जी, जो समझदार बंदा है ना उसको आइडिया हो जाएगा, अच्छा डेल्टा आई भी दिया हुआ है, डेल्टा वाई भी दिया हुआ है, मतलब मल्टीप्लायर से रिलेटेड कुछ बात होगी। ये बोल रहा है find out marginal propensity to consume, यानी एमपीसी। हम क्या करते हैं, अपना काम पहले मल्टीप्लायर निकाल लेते हैं, क्योंकि मल्टीप्लायर का एमपीसी से रिलेशन होता है, फिर एमपीसी आ जाएगी। क्वेश्चन में पूछा है एमपीसी निकालो, तो यहाँ पर साफ इंफॉर्मेशन मल्टीप्लायर की गिवन है, आ, वो delta Y upon delta I वाला फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि वही वाली चीजें यहाँ पर है। तो लिखो डेल्टा वाई की जगह ये थाउजेंड लिख दिया, डेल्टा आई की जगह ये 200, मल्टीप्लायर का आंसर काट पीट के पांच आ जाएगा, आ गया, बॉक्स में क्लोज कर दिया। अब लिखेंगे मल्टीप्लायर का एक और फॉर्मूला भी तो होता है ये, तो बस ये इसकी वैल्यू निकालनी है एमपीसी की। अब मैं पेन का कलर चेंज करूंगा और मल्टीप्लायर की जगह जो आया है पांच वो लिख दूंगा, फिर one upon one minus MPC लिखूंगा। अब इस पूरे की वैल्यू को उठा के ऊपर चिपका दूंगा ऐसे, is equal to one upon ये जो पांच था वो नीचे ले आऊंगा, पांच हो गया। इसको अगर तुम काटोगे पीटोगे तो ये जीरो पॉइंट टू होता है, ठीक है। एमपीसी बेचारा <clears throat> इधर ले आओ, प्लस का है, और वन में से माइनस कर दो ये जीरो पॉइंट टू, तो आंसर जीरो पॉइंट एट आ गया। एमपीसी की वैल्यू जीरो पॉइंट एट आ गई दोस्तों। नई बात बनी, एक क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे। ये वाला क्वेश्चन देखो हैवी लेवल का है, इस क्वेश्चन में खास बात है, थोड़ा अलग है, ठीक है। ये in an economy the equilibrium level of income is 1200। अच्छा, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम दे दिया 1200। चलो जी, इनकम की वैल्यू दी है, चेंज इन इनकम नहीं बोला, ठीक है। फिर बोल रहा है the ratio of marginal propensity to consume MPC and marginal propensity to save is three to one, यानी साथ में बोल दिया एमपीसी is to MPS.
थ्री इज टू वन है ये रेशियो, ठीक है। बोल रहा है calculate additional investment needed to reach a new equilibrium level of income of rupees two thousand crore. अच्छा दोबारा पढ़ लो क्वेश्चन, लेकिन मैं बता रहा हूं कि इनकम की एक और वैल्यू दी हुई है बीस हजार करोड़, तो एक और इनकम गिवन है, यहां लिखा है बीस हजार करोड़। अच्छा, और ऊपर लिखा था बारह सौ करोड़, ठीक है जी। यहां पर बारह सौ करोड़, ये बीस हजार नहीं यार, इसको दो हजार होना चाहिए, क्वेश्चन फिर हिसाब से बनेगा, ठीक है जी। इतने की बात कर लेते चलो, दो हजार करोड़ की बात है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन है, तो यहां पर तुम्हें फंसाया कहां है उसने, पूछ रहा है कैलकुलेट इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए एडिशनल। एडिशनल का मतलब भी चेंज ही होता है, तो चेंज इन इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पूछ रहा है। वो तो तब सब कुछ होगा ऐसा जब आपके पास मल्टीप्लायर की वैल्यू होगी। उससे पहले देख लो, दो इनकम की वैल्यू आपको गिवन है, तो डेल्टा वाई इनका गैप हो जाएगा दो हजार माइनस बारह सौ, आठ सौ। हम ये करके चलते हैं, क्वेश्चन में थोड़ी सी वो हो सकती है ना, आठ सौ की बात करते हैं दोस्तों, चलो ठीक है। और जो ये कॉन्सेप्ट आपको गिवन है एमपीसी इज टू एमपीएस, ये फंसाने के लिए दिया हुआ है। इससे क्या करना है आपको, एमपीसी की वैल्यू निकाल लो। एमपीसी के लिए थ्री लिखा है ना, तो हम लिखेंगे MPC is equal to three upon इसका टोटल फोर, यानी जीरो पॉइंट सेवन फाइव। ऐसे रेशियो में अगर किसी भी चीज की वैल्यू निकालनी हो ना, तो उसके लिए जो लिखा है अपॉन टोटल। अगर एमपीएस निकालना होता यहाँ पर तो क्या करता मैं, एमपीएस के लिए लिखा है वन अपॉन इनका टोटल थ्री प्लस वन, फोर हो गया, जीरो पॉइंट टू फाइव हो गई दोस्तों वैल्यू। मतलब दोनों में से एक की जरूरत थी, दोनों की जरूरत थी नहीं, क्योंकि यहां से मैं मल्टीप्लायर निकालना चाहूंगा। मल्टीप्लायर होता है one upon MPS, zero point two five, four आ गई वैल्यू मल्टीप्लायर की। अब काम करो मल्टीप्लायर से रिलेटेड। मल्टीप्लायर होता है change in Y upon change in I. Multiplier की जगह तो फोर लिख देंगे, अभी भी आया है। चेंज इन इनकम क्वेश्चन में निकाला था हमने आठ सौ, ये रहा। तो चेंज इन इन्वेस्टमेंट कितना आएगा, तो ये चेंज इन इन्वेस्टमेंट इसको ऊपर ले जाओ यार, चेंज इन इन्वेस्टमेंट आ जाएगा दो सौ। ये आंसर आ गया हमारा, यही पूछा क्वेश्चन में। अच्छा आप स्क्रीनशॉट ले लो इस चीज का, अच्छा क्वेश्चन है। इस पीछे वाले का भी ले लो स्क्रीनशॉट, इसका भी ले लो स्क्रीनशॉट, क्योंकि स्क्रीनशॉट जरूर लेने चाहिए, मैं बीच में आ जाता हूं तो मुझे ध्यान नहीं रहता यार, ठीक है। तो आपको कितने सारे कॉन्सेप्ट कराए हैं। अब आओ छह नंबर के क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन ही है, ये बोल रहा है, यानी जो वन लिखा शुरू में ध्यान मत दो। In an economy 75% of the total increase in income is spent on consumption, यानी जितनी भी इनकम बढ़ती है उसका पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा कंजम्पशन पे खर्च कर दिया जाता है। तो इसका कहने का मतलब है कि एमपीसी की वैल्यू पिचहत्तर प्रतिशत है। पिचहत्तर प्रतिशत का मतलब होता है पिचहत्तर बटे सौ, यानी जीरो पॉइंट सेवन फाइव। चालाकी से ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव एमपीसी को कहना चाहता है, लेकिन हमें फंसाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। फिर लिख रहा है investment is increased by thousand crore, investment भी इंक्रीज हो गई यानी डेल्टा आई थाउजेंड करोड़ से। और पूछ रहा है कैलकुलेट करो ये दो चीजें, ए और बी। ए पे टोटल इंक्रीज इन इनकम यानी डेल्टा वाई की वैल्यू निकालो, बी पे total increase in consumption expenditure यानी डेल्टा सी की वैल्यू निकालो। अपना आंसर शुरू करते हैं हम। अब पहले तो निकालेंगे जी यहाँ पे मल्टीप्लायर, सीधा साधा मल्टीप्लायर से रिलेटेड एमपीसी की वैल्यू गिवन है, तो one upon one minus MPC और इसका आंसर आ जाएगा फोर, डायरेक्ट लिख दिया one upon zero point two five हो जाएगा ना उस हिसाब से। फिर इसने डेल्टा आई गिवन है तो अपना लाइन डालेंगे, मल्टीप्लायर होता है delta Y upon delta I, multiplier की जगह लिखेंगे वैल्यू चार, delta Y part A question में पूछा ही है, डेल्टा आई की वैल्यू थाउजेंड क्वेश्चन में गिवन ही है, तो यहां से इसको ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, डेल्टा वाई की वैल्यू दोस्तों आ गई पूरी चार हजार और ये हो गया हमारा आंसर भी, ओके रिपोर्ट है। आगे पूछा है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में कितना बदलाव आएगा, तो पहले बताया मैंने चेंज इन कंजम्पशन का लेन देन एमपीसी से है, ये फॉर्मूला एमपीसी का, change in C upon change in Y. अब इससे रिलेटेड क्या क्या इंफॉर्मेशन गिवन है उसके हिसाब से सॉल्व कर लेते हैं। एमपीसी की वैल्यू क्वेश्चन में 0.75 गिवन है, इसकी जगह लिख भी दिया 0.75। चेंज इन सी की वैल्यू तो निकालनी है, डेल्टा वाई की वैल्यू अभी अभी 4000 आई है, तो बस ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाएगी। डेल्टा सी की वैल्यू आएगी यहाँ पर तीन हज़ार, चार हज़ार को अगर 0.75 से मल्टीप्लाई कर दोगे तीन हज़ार आएगा आंसर। तो ये क्वेश्चन पहले एग्जाम में आ भी रखा है, धाकड़ लेवल का क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है। यानी आपको पेपर में सॉल्व करना है तो पहले ये, फिर ये, फिर ये, ओके। अब देखो फिर क्वेश्चन ये, ये क्वेश्चन लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में है, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम वाला क्वेश्चन है, पढ़ लेते हैं जरा क्या कहानी है इसकी। क्वेश्चन नंबर वन ही बार बार लिखा हुआ है। गिवन कंजम्पशन फंक्शन, यानी कंजम्पशन फंक्शन गिवन है, ये इक्वेशन है कंजम्पशन फंक्शन की, जिसमें ये ऑटोनॉमस कंजम्पशन होता है, ये एमपीसी होती है पता हो तो 0.75, where C is equal to consumption expenditure and Y is equal to national income. हमेशा ही सी का मतलब कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है इसमें और वाई का मतलब नेशनल इनकम होता है इस चैप्टर के अंदर, ठीक है। आगे बोलो, and investment expenditure rupees thousand, investment expenditure भी रुपीज थाउजेंड है, और कैलकुलेट करो क्या, ये दो चीजें ए और बी। ए पे बोल रहा है इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम निकालो, यानी वाई की वैल्यू। अब चेंज इन वाई का चक्कर चला गया, इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम निकालना जहां पर एडी और एस एक दूसरे के बराबर होते हैं। और दूसरे पे निकालो consumption expenditure at equilibrium level of income, मतलब नेशनल इनकम का इक्विलिब्रियम लेवल है, तो सिर्फ सी की वैल्यू निकालनी है। ये अलग लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों। जब भी इसका सॉल्व करेंगे तो यहां लिखा आंसर और सबसे पहले लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम पे क्या होता है, एडी और एएस बराबर होते हैं। एडी का मतलब सी प्लस आई, एएस का मतलब वाई, ऐसे लिख दो। फिर जो जो इनकी वैल्यू गिवन है क्वेश्चन में वो लिखते रहो। सी की जगह क्या गिवन था, ये पूरी वैल्यू, तो सी की जगह लिखा hundred plus zero point seven five Y, और आई की जगह लिखा ये थाउजेंड, आई की वैल्यू गिवन है लिख दिया, और वाई की जगह वाई रहने दिया, यही निकालना है। तो अब इसमें क्या करना है, ये बिना वाई वाली वैल्यू एक साथ रखो, सौ और हजार को जोड़ दो ग्यारह सौ, और y वाली वैल्यू एक साथ ले जाओ, y में से 0.75 माइनस कर दो, 0.25 y बचेंगे। अब y को अकेला छोड़ दो, 0.25 उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 1100 बटे 0.25 is equal to y की वैल्यू आ जाएगी। और बताऊं कि y की वैल्यू कितनी आएगी, तो 4400 आ जाएगी करोड़ में ही। तो ये फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया। सेकंड पार्ट का आंसर निकालना है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की वैल्यू निकालनी है। इक्वेशन तो गिवन ही है यार, इक्वेशन क्या गिवन है, 100 प्लस 0.75 y given है। और यहाँ कुछ नया अलग नहीं करना, इसी इक्वेशन को ऐसी डिट्टो टेपना है, पर जहां पर y लिखा था y की वैल्यू लिख देनी है 4400 ये। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा, कैलकुलेट कर लेना 3400। तो स्क्रीनशॉट लेते हुए दोस्तों आगे बढ़ेंगे, एक और क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन इस बार सेविंग फंक्शन से रिलेटेड है और ये थोड़ा अलग क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन ही लिखा है वैसे तो। The saving function of an economy is S is equal to minus two hundred plus zero point two five Y, यानी एस सेविंग की इक्वेशन होती है ना minus S bar plus M P S into Y, तो एमपीएस की वैल्यू 0.25 है, ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है। The economy is in equilibrium when income is equal to two thousand। Income जब 2000 होती है तो इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में होती है, ठीक है जी। तो कैलकुलेट करो ये तीन आइटम, तीन आइटम में पहला क्या है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर निकालो इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम पे, इस बार आई की वैल्यू निकालनी है। <clears throat> फिर ऑटोनॉमस कंजम्पशन निकालो यानी सी बार की वैल्यू, फिर मल्टीप्लायर निकालो यानी के की वैल्यू। ये क्वेश्चन थोड़ा अलग लेवल का है, यहाँ पर एडीएएस अप्रोच के थ्रू हम इक्विलिब्रियम का इस्तेमाल नहीं करेंगे, यहाँ हम इस्तेमाल करेंगे सेविंग और इन्वेस्टमेंट अप्रोच के अकॉर्डिंग। हम लिखेंगे यहाँ पर आंसर शुरू करेंगे अपना, ए लिखा आंसर के लिए, फिर लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम पे क्या होता है, सेविंग और इन्वेस्टमेंट एक दूसरे के बराबर होते हैं, ठीक है जी। तो यहां पर सेविंग की वैल्यू कितनी दी हुई है वो पुट कर दो, माइनस दो सौ plus zero point two five into Y is equal to investment. अब दोस्तों इन्वेस्टमेंट की वैल्यू गिवन नहीं है, इक्विलिब्रियम इनकम की वैल्यू गिवन है इसमें। पहले तो आप इक्विलिब्रियम इनकम की वैल्यू निकाल रहे थे, इस क्वेश्चन में गिवन है, और कितनी गिवन है 2000, तो बस इसकी वैल्यू यहां पर 2000 लिख दो, माइनस दो सौ plus zero point two five multiplied by दो हजार is equal to investment. यहां से मल्टीप्लाई करोगे तो ये 300 आ जाएगा आंसर, सॉल्व करके देख लेना। तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू यहां पर 300 आ गई है। चलो जी, अब बी में पूछा है ऑटोनोमस कंजम्पशन कितना होगा, यानी सी बार की वैल्यू। तो देखो ऑटोनोमस कंजम्पशन और ये ऑटोनोमस सेविंग इक्वल ही होते हैं, बस साइन चेंज करना होता है। तो ये 200 हो जाएगा, डायरेक्ट आप ऐसे लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आ जाओ जी थर्ड पार्ट पे, मल्टीप्लायर की वैल्यू। मल्टीप्लायर की वैल्यू तो तीन फॉर्मूले होते हैं, यहाँ पर उससे रिलेटेड एमपीएस की वैल्यू गिवन है तो ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे।
तो वन अपॉन एमपीएस यानी 0.25, तो मल्टीप्लायर की वैल्यू आ जाएगी 4। तीनों पार्ट सॉल्व करके दिखा दिया आपको, सॉरी इसका स्क्रीनशॉट ले लो, तब अगले क्वेश्चन पे आएंगे और वीडियो को खत्म करेंगे, लास्ट क्वेश्चन होगा वो, ठीक है जी। ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, from the following data about economy calculate its equilibrium level of income. ये डेटा में तीन चीजें दी हुई हैं और इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम की वैल्यू निकालनी है। तो ऐसा क्वेश्चन भी आ रखा है 3 नंबर में। दिया क्या क्या है, ये marginal propensity to consume given है, फिर ऑटोनोमस कंजम्पशन एक्सपेंडिचर यानी सी बार गिवन है, फिर इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर यानी आई गिवन है। तो हमें तो अपनी कहानी करनी है, थोड़ा अलग चलना है, लेकिन यहां पर हम लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम एडी क्या होता है, C plus I is equal to A S, ये होता है, यहीं से शुरुआत करेंगे। अब बस कंजम्पशन की हमें पूरी वैल्यू गिवन नहीं है, तो हम कंजम्पशन के टुकड़े टुकड़े कर देंगे। कंजम्पशन की जगह क्या लिखेंगे, कंजम्पशन होता है C bar plus MPC into Y, और आई की जगह आई ही रहने दो, इज इक्वल टू वाई कर दो। अब देखो यहां पर 1 2 3 4, ये वाई भी इसमें ये मतलब एक जैसा है, ये चार आइटम गिवन है इस इक्वेशन में। ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, इन चार में से कोई तीन चीजें दे देगा आपको और चौथी पूछेगा कैलकुलेट करने के लिए। इसमें तो y की वैल्यू पूछी है, लेकिन एमपीसी भी पूछ सकता था, सी बार भी पूछ सकता था। अब इस क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है, आ, सी बार की वैल्यू 300 गिवन है, तो यहाँ 300 लिख देंगे सी बार की जगह। एमपीसी की वैल्यू कहाँ है, ये रही 0.5, वाई की वैल्यू निकालनी है प्लस आई की वैल्यू 6000 गिवन है, तो यार वाई की वैल्यू आ जाएगी। क्या करना है, 6000 में ये जोड़ दो 6300, यानी 0.5 y प्लस 6300 is equal to Y. ये क्वेश्चन में बचेगा, y वाला अमाउंट एक साथ लिख दो, y minus zero point five Y, यानी क्या लिखूंगा आगे नीचे, चलो इधर लिख देता हूं नीचे, तिरसठ सौ is equal to y minus zero point five Y. अब आगे देखो क्या लिखेंगे, तिरसठ सौ इज इक्वल टू एक वाई में से आधा वाई गया तो जीरो पॉइंट फाइव वाई। अब तिरसठ सौ अपॉन ये नीचे चला जाएगा zero point five is equal to Y. तो अब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो ये हो जाएगा बारह हजार छह सौ इज इक्वल टू वाई। तो बारह हजार छह सौ crore is the equilibrium level of income दोस्तों इन दैट केस. तो इसके थ्रू मतलब स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट जाता हूं। तो दोस्तों ये कुछ न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस कराई है आपको। अगर इसमें कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, और लग रहा है कि लव सर मेहनत कर रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं अच्छे से, तो वीडियो को यार लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर अभी तक आपने बेल आइकन प्रेस ना किया हो तो उसको प्रेस कर लो, ताकि कोई नोटिफिकेशन इंपॉर्टेंट है तो आपसे मिस ना हो जाए, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि अगले वीडियो लेक्चर में जो खत्म करूंगा इस यूनिट को, वहां पर इन्फ्लेशनरी और डिफ्लेशनरी गैप कराऊंगा।
जिससे पूरा पूरा क्वेश्चन आने के चांस होते ही होते हैं। इन्फ्लेशनरी गैप को दोस्तों एक्सेस डिमांड बोलते हैं और डिफ्लेशनरी गैप को डेफिशिएंट डिमांड बोलते हैं। उनका डायग्राम, उनको सॉल्व कैसे करते हैं, उनका कॉन्सेप्ट, उसका इकोनॉमी पे इंपैक्ट क्या होता है, each and everything will be covered in the last and final video of this unit. तो आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।